हेलो स्टूडेंट्स, ऐसा पहली बार होने जा रहा है कि क्लास ट्वेल्थ में पहुंच चुके स्टूडेंट्स KVPY SA को अटेम्प्ट करने वाले हैं। इस वीडियो में हम लोग यही डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरह से आप अपनी KVPY SA की प्रिपरेशन को अपनी क्लास ट्वेल्थ की प्रिपरेशन के साथ अलाइन कर सकते हैं और इसमें आप किस तरह से Time Management करते हुए आगे बढ़ सकते हैं। यहां पर मैं आपको चार पॉइंट्स बताने वाला हूं जिसको अगर आप फॉलो करते हैं तो आपको बहुत ज्यादा डिफिकल्टी नहीं आएगी अपने दोनों स्कोर्स को बूस्ट करने में। सबसे पहला है मैनेजिंग योर 4th Subject. ज्यादातर स्टूडेंट्स पीसीएम या पीसीबी लिए हुए होते हैं और उनके लिए मैथ्स और बायोलॉजी को हैंडल कर पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्लास ट्वेल्थ में स्पेशली। यहां पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप बहुत ज्यादा टाइम न दें अपने 4th Subject के लिए और हर वीक दो से तीन आवर दे के बस Revision का काम थोड़ा बहुत करें। आप कोई भी नया चैप्टर अब शुरू न करें तो बेटर होगा और ये टाइम आप अपने क्लास ट्वेल्थ की प्रिपरेशन को दें तो वो वहां पर आपको ज्यादा हेल्प करेगा। अगला है Procrastination. तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को मैंने देखा है वो बहुत दिनों से कह रहे हैं कि बहुत ज्यादा टाइम है उनके पास, लेकिन आपको ये भी समझना होगा कि हर बीतते दिन के साथ आपका कंपटीशन भी बढ़ रहा है। आपको कोशिश करना है कि आप अभी जहां कहीं भी खड़े हों at least five to six marks increase कर लें अपने स्कोर के अंदर, क्योंकि इस साल कट ऑफ ऊपर जाएगी। मैंने पहले भी ये बात कही है कि पेपर पैटर्न चेंज होने के बहुत ज्यादा चांसेस नहीं है, लेकिन क्योंकि सभी स्टूडेंट्स ने एक्स्ट्रा टाइम दिया है अपने चैप्टर्स, अपने सब्जेक्ट्स के ऊपर, तो उनकी प्रिपरेशन बेहतर हो रही है और ये कट ऑफ के बढ़ने का एक अच्छा कारण हो सकता है। अगला है कि मॉक टेस्ट आपको कब से देना है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एट्थ मई के बाद अपने मॉक टेस्ट देना शुरू करें। आपने अगर पहले भी कुछ मॉक टेस्ट दिए हुए हैं तो बाकी रिमेनिंग मॉक टेस्ट देने के लिए फोर्टीन डेज इनफ होते हैं और वहां पर ही आप अपनी एनालिसिस करके पुराने मॉक टेस्ट को भी देखते हुए आगे बढ़ सकते हैं। लास्ट पॉइंट है Revision कैसे करना है क्लास इलेवेंथ का। मैंने आपको कुछ महीने पहले एक वीडियो बनाकर दी थी जहां पर मैंने थ्री स्टेप प्रोसेस आपको बताया था। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि उसी थ्री स्टेप प्रोसेस को जितनी ज्यादा बार हो सके आप रिपीट करें। आपको कोशिश करनी चाहिए कि क्लास इलेवेंथ की जितनी भी चीजें हैं आप ज्यादा से ज्यादा रिटेन करें और एक्चुअली ये आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होगा, क्योंकि क्लास ट्वेल्थ के एंड में जब आप फिर से Revision करने बैठेंगे तो वहां पर आपको लगेगा कि ये सारी चीजें आपको याद ही हैं एक नए सिरे से। यहाँ पर आपको Revision करते वक्त क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस करती रहनी चाहिए और आप कोशिश करें कि थ्योरी और क्वेश्चंस के बीच एक अच्छा बैलेंस बनाकर आगे बढ़ें। बेस्ट ऑफ लक, ये एग्जाम पास आ रहा है और आपको कोशिश करनी चाहिए इसकी प्रिपरेशन को अच्छे से करने की। Thank you.